तो आजकल मार्केट में साग बहुत अच्छा मिल रहा है तो मैंने सोचा बनाते हैं आलू पालक और मटर का साग, वो भी मसाले वाला। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल, इसमें डाला है आधा चम्मच जीरा, वन फोर्थ चम्मच हींग। इसे हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। अगर आप ये साग सरसों के तेल में बनाते हैं तो उसका स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है। तो अब इसमें डाल दे रही हूँ मैं एक चम्मच लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट। इसे भी हल्का सा फ्राई करके डाल देंगे हम इसमें एक प्याज। यहाँ पे मेरे पास थोड़ा सा हरा प्याज था तो मैंने वो भी डाल दिया है। आपके पास हो तो डालें, नहीं तो ऑप्शनल है ये। इसे थोड़ी देर फ्राई करेंगे और इसमें डाल देंगे हम दो आलू। आलूओं को मैंने ऐसे थोड़ा बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है, इसे भी इस प्याज के साथ ही फ्राई कर लेंगे। आलू फ्राई हो जाएगा तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा यहाँ पे है जीरा पाउडर। इन सबको धीमी आंच पे हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे क्योंकि तेज आंच पे सारे मसाले जल जाएँगे। और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो दो बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दिया है मैंने, साथ में डाल दिया है थोड़ा सा नमक और डाल दिया है मटर। तो इन सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो बिना मटर के भी इसे बना सकते हैं। इसे ढक करके दस मिनट पका लेंगे और दस मिनट बाद ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ये अभी से देखने में। आप चाहें तो आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी भी ऐसे बना सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे पालक, जिसे मैंने अच्छे से धो करके काट लिया है। पालक की बहुत मोटी मोटी डंठल मैंने इसमें नहीं काटी है, सिर्फ़ पत्ते पत्ते काटे हैं। और सारा पालक हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, पालक थोड़ा सा नमकीन होता है तो इसलिए नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, बहुत ज़्यादा नमक पहले नहीं डालें, नहीं तो इसमें नमक तेज हो जाएगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक करके दस मिनट पका लेंगे। तो दस मिनट हो गया है, सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। वाओ, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लग रही है ये देखने में। तो दो मिनट मैं इसे खोल के पका लूँगी ताकि इसमें थोड़ा सा पानी और सूख जाए। तो दो मिनट बाद हम इसे चेक करते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी और टेस्टी ये लग रही है। तो हमारी आलू पालक मटर की सब्ज़ी यहाँ पे रेडी हो गई है।
आप इसे रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।